स्वागत है आपका मेरे चैनल में और आप देख रहे हैं BYOMKESH JEE को। आज हम डिस्कशन करेंगे पेपर सेवन का, जो कि माइक्रो इकोनॉमिक्स का ही एक पार्ट है, पेपर CC7 का। और पिछला वीडियो जो था नीति आयोग पर, वो सभी के पास है। तो टेस्ट वन के लिए जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। टेस्ट वन के लिए जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है सबके लिए। तो आ, यह जो आज हम जो चर्चा कर रहे हैं वो है बेन के सीमा कीमत निर्धारण का सिद्धांत। जहाँ तक हम लोगों ने सेमेस्टर वन के अंत में पढ़ा था, टेस्ट वन का क्वेश्चन था वहाँ पर कि हम लोगों ने पढ़ा कि जो उत्पादक कर्ता होते हैं वो क्या करते हैं, लाभ के अधिकतम के लिए जो है अपना प्रयास करते हैं और मूल्य और कीमत जो होता है उनके आधार पर जो है बाजार में जो है अलग-अलग परिस्थितियों को के साथ जो है अपने, अ, उत्पादों का जो है बेचने और खरीदने का काम करते हैं। यहाँ पर जो है हम लोग जो डिस्कशन करेंगे कि पूर्ण प्रतियोगिता एवं एकाधिकार प्रतियोगिता के नई फर्मों के वास्तविक प्रवेश से क्या होगा, क्योंकि यहाँ तक हमने अध्ययन किया कि जहाँ पर कुर्नो एजवर्थ चैम्बरलिन का जो सिद्धांत था बार्टुंड का, वो परंपरागत यानी कि क्लासिकल मॉडल जो था वो क्लोज्ड मॉडल के आधार पर था, अर्थात उसमें जितनी भी फर्में थी उनकी संख्या निश्चित थी, उत्पादन की जो वस्तुएँ थी वह भी निश्चित थी, निश्चित थी और उत्पादन की जो कीमत थी, वस्तुओं की कीमत, वो भी अस्थिर थी। लेकिन समय के हिसाब से इन लोगों के थ्योरी में बदलाव आया और बमोल ने बताया कि जो है, आ, प्रति-, बा-, बाजार में जो है अलग-अलग वस्तुओं के लिए जो है कई सारी क्रेताओं और विक्रेताओं का जो है संबंध स्थापित किया जाता है, जहां पर नई फर्मों के प्रवेश के लिए कोई व्यवस्था नहीं थी। लेकिन बमोल ने बताया कि बिक्री अधिकतमीकरण सिद्धांत के आधार पर बहुत सारे उत्पादककर्ता यानी कि प्रोड्यूसर्स जो है बाजार में न अपने उत्पाद को या समरूप उत्पाद को लेकर जब आएँगे तो बाजार में प्रतियोगिता का स्तर बढ़ेगा, जिससे एकाधिकारिक प्रतियोगिता वाले बाजार के उत्पादकों का जो लाभ है वो कम होने लग, होने लगता है, क्योंकि जब कंपटीशन बढ़ जाएगा तो सब लोग दाम कम करके बेचने लगेंगे। ऐसी परिस्थिति में क्या था कि जो विरोधी उत-, फर्में हैं जो कि उनसे विरोध रखती हैं या दाम के आधार पर या वस्तुओं के आधार पर, वो क्या करती हैं, अपने लाभ को कम कर उत्पादन की क्रिया को बढ़ा देती है, यानी कि बिक्री बढ़ा के ही जितना लाभ होता है उसमें संतोष कर लेती है। यानी कि अब फर्म के अंतर्गत हमने लाभ अधिकतम, अधिकतम मतलब प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन का जो थ्योरी पढ़ा था, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि फर्म जो है या उत्पादककर्ता जो है वो लाभ कमाने का दूसरा उपाय खोजते हैं, जो बिक्री अधिकतमीकरण यानी कि सेल्स मैक्सिमाइजेशन थ्योरी था जो बमोल के द्वारा दिया गया था। उसी को डिटेल वे में आज हम लोग बैन ने कैसे बताया कि किसी भी अधिकतमकरण जो मैक्सिमाइजेशन थ्योरी है आ, सेल्स का, उन्होंने बमोल ने बता दिया कि सेल को मतलब कि उत्पादनकर्ता जो है अपने लाभ को कम करके वो थ्योरी में क्या करते हैं, चेंजेस ले आते हैं, यानी कि सामान बेच लेते हैं कम लाभ में, क्योंकि उनको लगता है कि हमने ज़्यादा सामान बेच लिया और मिला जुला करके लाभ को प्राप्त कर लेते हैं अपने लाभ के उद्देश्य को। इसके बाद बैन ने बताया, जो डिस्कशन आज हमारा है, बैन ने बताया कि हमारा जो कंसेप्ट है, मतलब हम कैसे जो वर्तमान की फर्में हैं जो कि एकाधिकारी और पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में टिकी हुई हैं, वो कैसे बाहर वाली फर्मों को आकर्षित होने से रोकेंगी। इसीलिए वो क्या करते हैं, एकाधिकार मूल्य को वसूलते हैं। अब इस पर एक व्याख्या है जो आज हम चर्चा करेंगे, तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं और पूरा वीडियो को सुनिए तो आपका क्लियर हो जाएगा थ्योरी। कहता है क्या कि बैन के सीमा कीमत निर्धारण का सिद्धांत में पूर्ण प्रतियोगिता तथा एकाधिकारिक प्रतियोगिता के नई फर्मों के वास्तविक प्रवेश का वर्तमान फर्मों के उत्पादन तथा कीमत पर प्रभाव का अध्ययन किया गया। यानी कि इसमें क्या किया गया, वर्तमान फर्मों के उत्पादन यानी प्रोडक्शन और कीमत यानी कि प्राइस से रिलेशन को देखा गया। कहा गया कि पुराने थ्योरीज कुर्नो, बार्टुंड, एजवर्थ और चैम्बरलिन के परंपरागत अल्पाधिकार मॉडल बंद मॉडल हैं। बंद मॉडल यानी क्लोज्ड मॉडल पे आधार था इनका, क्योंकि उसमें जो है फर्मों की जो संख्या थी वो निश्चित मान ली गई थी, स्थिर मान ली गई थी, एवं विरोधी वर्तमान फर्मों की क्रियाओं की प्रतिक्रियाओं की ही व्याख्या कर की गई है। और यहाँ पर जो बताया गया है कैसे जो है, तो यहाँ पर कैसे जो है हाल ही में अनेक अर्थशास्त्रियों ने इस पर चर्चा की गई है। हाल ही में अनेक अर्थशास्त्री प्रमुख रूप से Bain Psilos Levene, Bain Psilos Levene, Andrews Modigliani तथा जगदीश भगवती ने तर्क प्रस्तुत किया। इन्होंने बताया कि अल्पाधिकार बाजार में वर्तमान फर्मों की कीमत तथा उत्पादन के निर्माण फर्मों के वास्तविक प्रवेश द्वारा ही नहीं बल्कि संभावित प्रवेश द्वारा भी प्रभावित होती है। मतलब जो रियल जो प्रोड्यूसर की संख्या है, वास्तविक रूप से कितने लोग हैं और भविष्य में प्रोबेबिलिटी क्या रहता है कि कितने लोग आ जाएंगे, उसको भी देखना पड़ता है। इन अर्थशास्त्रियों के अनुसार अल्पकालीन लाभ अधिकतमीकरण की जगह उन नई फर्मों की संभावित प्रवेश की दृष्टि में दीर्घकालीन में दीर्घकाल में लाभ को अधिकतम करने का प्रयास करती है। यानी कि जो नई फर्में आएंगी वो सोचेंगी शॉर्ट टर्म में हम अपना लाभ कमा के निकल जाएं, लेकिन पहले से जो फर्में वहाँ टिकी हुई हैं वो लॉन्ग टर्म से वहाँ रही हैं, तो उनको जो है जो लंबे समय से फर्में टिकी हुई हैं पहले से, उनको प्रॉफिट कहीं ना कहीं होगा। चाहे वो अपनी कीमत में अगर हल्का सा भी उतार चढ़ाव करेंगे फिर भी उनको लाभ होगा, क्योंकि वो बाजार में एक लंबी समय से लंबे समय से बने हुए हैं।
और अधिकतम करने का प्रयास भी करते रहती है, जो लाभ की संभावनाओं को प्रभावित करती है, जो प्रॉफिट के प्रोबेबिलिटी को दिखाता है, जो लाभ की संभावनाओं को प्रभावित करती रहती है, जिससे जे एस बेन ने अपनी limit pricing theory को अपनी दो पुस्तकें, यहाँ पर बेन के थ्योरी को हम डिस्कशन करेंगे कि प्राइसिंग थ्योरी को अपनी दो प्रसिद्ध पुस्तकें a note on pricing monopoly and oligopoly 1949 में यह बुक जो आई थी, और बैरियर्स टू न्यू कंपटीशन में विस्तार से समझा है। limit pricing theory क्या है? प्रवेश रोकने वाला कीमत निर्धारण सिद्धांत, मतलब इस तरह से कीमत को रखते हैं वर्तमान फर्मों के उत्पादककर्ता कि नई फर्में आती तो हैं लेकिन कुछ समय के बाद निकल जाती हैं क्योंकि उनको हानि होने लगती है। अब कैसे होगा, मैं एक चित्र के माध्यम से जरूर समझेंगे, तो आप ध्यान दीजिए। तो इसका इंग्लिश में नाम था entry preventing price theory of determination. यह सिद्धांत Sylos Labini, Andreas Modigliani and Jagdish Bhagwati द्वारा आर्थिक अधिक विकसित किया गया एवं सामान्य बनाया गया। अब नेक्स्ट पेज पर क्या है, नेक्स्ट पेज पर क्या कहता है, बेन का सीमित कीमत, कीमत निर्धारण सिद्धांत क्या कहता है, कहता है सीमित कीमत निर्धारण, सीमित <clears throat> सीमा कीमत निर्धारण के मूल तत्व बैन की सीमा कीमत निर्धारण का कपटपूर्ण अल्पाधिकार की स्थिति से संबंध है। कपटपूर्ण मतलब कॉलिसिव ओलिगोपोली, ठीक है, धोखाधड़ी करके जो है अपना मोनोपोली बनाना या ओलिगोपोली बनाना। इनके सिद्धांत का केंद्रीय विचार सीमा कीमत का की, की धारणा है। सीमा कीमत वह अधिकतम कीमत है जो वर्तमान फर्में मानती हैं कि नई फर्मों के प्रवेश को आकर्षित किए बिना ही वे वसूल कर सकती हैं, यानी सीमा कीमत प्रवेश रोकने वाली कीमत होती है। मतलब कि हम कितने भी लोग जो है डिस्कशन करके शामिल हो जाएँगे कि हम भी बेचेंगे यहाँ बाज़ार में, या जब हम कीमत को देखेंगे कि बहुत ज़्यादा है तो वही उत्पादन बना करके बाहर वाली फर्में भी इस बाज़ार में आके बेचने लगेंगी। लेकिन इन लोगों के द्वारा ऐसा प्राइस तैयार किया जाता है जिससे इनको लाभ नहीं होकर उल्टा नुकसान होने लगता है। इसकी चर्चा हम एक फिगर के माध्यम से करेंगे। संभावित प्रवेश के पदार्थ समरूप होते हैं, यानी कि जो प्रोडक्ट पहले से बाजार में बिक रहा है और जो बाहर वाली जो फर्में आएँगी वो भी वही सामान बनाएँगी। यानी कि मान लीजिए कार हम बेच रहे हैं दस लाख रुपए में और कोई कंपनी आ करके वही कार सेम बना रही है, कार ही बना रही है और वो आठ लाख में बेचेगी, लेकिन दस लाख वाला अगर नौ लाख भी अपना दाम कर लेता है तो आठ लाख वाले के पास वैसी संभव परिस्थिति नहीं होती कि वह नौ लाख प्राइस करके बेच सके, क्योंकि वह शॉर्ट टर्म के लिए आए हुए हैं और जो पहले से कंपनियाँ हैं, जो पहले से फर्में हैं, उत्पादन करता है, वो दीर्घकालीन बाजार में टिके हुए हैं, क्योंकि इसी को कहते हैं कॉलिसिव ओलिगोपोली। संभावित प्रवेश दीर्घकालीन लाभ को अधिकतम करने का प्रयास करने की कोशिश करते रहते हैं। उद्योग का निर्धारणीय मांग वक्र जो वर्तमान फर्मों द्वारा कीमत समायोजन या नई फर्मों के प्रवेश के परिणाम स्वरूप कीमत में परिवर्तन का आ, के को अवधि में स्थिर बना रहता है। कपटपूर्ण अल्पाधिकार की समस्या यह होती है कि सीमा कीमत किस स्तर पर निर्धारित करें। सबसे बड़ा कंसेप्ट की कॉलिसिव ओलिगोपोली का प्रॉब्लम क्या है कि सीमा कीमत यानी कि प्राइस लिमिट को किस तरह से रखा जाए कि नई फर्में आना बंद हो जाए, नया फर्म नहीं आए, प्रवेश रुक जाए। तो इनके अनुसार सीमा के संभावित प्रवेशकर्ताओं की लागत, उद्योग के पदार्थ के लिए मांग की मूल्य लोच, बाजार का आकार अर्थात पदार्थ की मांग की मात्रा, उद्योग में प्रतिष्ठित फर्मों की संख्या, दीर्घकालीन लागत वक्रों का स्तर एवं आकृति द्वारा निर्धारित की जाती है। अब रेखा चित्र क्या है?
अगर आपको ये रेखा चित्र समझ में आ रहा होगा तो यहाँ पर देखिए, अगर ये नहीं समझ में आ रहा तो मैं किताब खोल लेता हूँ, किताब में ज़्यादा स्पष्ट है क्योंकि पेंसिल से बनाया हुआ है तो मे बी समझ में ना आए। देखिए यहाँ पर एक थ्योरी, ये फोटो। सबसे पहले क्या है, <clears throat> ये जो लाइन आप देख रहे हैं और ये जो लाइन है, पूरा वीडियो अच्छे से देखिए, स्किप मत करिए। वीडियो का फिगर समझ में आ जाएगा तो आपका आंसर अपने आप हो जाएगा, क्योंकि आलोचना वगैरह कोई भी लिख सकते हैं। तो यह जो लाइन है यह एकाधिकार बाजार की जो है उच्चतम मूल्य है, और यह जो आप रेखा देख रहे हैं यह डी डी डिमांड कर्व है और ये इसका मार्जिनल रेवेन्यू है। मार्जिनल रेवेन्यू का मतलब सीमांत आय लिखा हुआ है। अब क्या होता है कि यह जो सी वन लाइन है, यह इसकी क्या है, सी वन लाइन को हम बताएंगे अभी, L A C E F है, मतलब जो अभी नॉर्मली जो है तय की गई है। और फिर कीमत के अनुसार जो है जब ये उत्पादक करता पी एम से अपना प्राइस पी एल पर करेंगे फिर भी इनको जो है लाभ सामान्य रूप से होगा, लेकिन जो नई फर्में जे लाइन से आई हुई हैं उनको हानि होने लगती है। तो इस पर डिस्कशन करेंगे फिगर पर, तो पीछे फिगर का एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं और बताते हैं। इस उपरोक्त रेखा चित्र में स्पष्ट किया गया कि डीडी बाजार मांग वक्र, अब हम आपको फिगर पर समझाते हैं और पढ़ते जाते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। क्या कहा कि डीडी मांग वक्र है तथा एमआर उससे संबंधित सीमांत आय वक्र, एमआर ये डीडी ये हो गया और एमआर ये वाला हो गया। अब मान ले कि L A C E F, L A C E F ये जो लाइन आपको दिखाई दे रहा है, L A C E F, L A C E F जो है स्थिर है, ठीक है, इसलिए स्थिर है क्योंकि एल एम सी इसके बराबर है, यहाँ पर एल एम सी भी बराबर है, लॉन्ग रन मार्जिनल कॉस्ट जो है बराबर है। यदि यह कपटपूर्ण अल्पाधिकार अल्पकालीन लाभ को अधिकतम करना चाहता है, यानी यह अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना चाहता है, तो क्या होगा, L A C E F बराबर L M C E F हो जाएगा। यहाँ पर एल एम सी लिखा हुआ नहीं है, यहाँ पर इसका वैल्यू एल एम सी यहीं पर इंडल्ज है। तथा एम आर कर्व के कटान बिंदु से संबंधित कीमत निर्धारित होगा। अब एम आर बिंदु कहाँ कट रहा है, इक्विलिब्रियम पॉइंट इसका यहाँ पर कट रहा है, इससे रिलेटेड प्राइस वहाँ ऊपर में वो सेट किया हुआ है। देखिए अब आगे चलते हैं, जो कि चित्र ओ पी एम तथा क्यू वन एच से दर्शाया गया है। ओ पी एम आपका कहाँ है, तो ये ओ पी एम या क्यू वन एच यही है इसका। चूंकि ये एम आर कर्व जो यहाँ पर इसको टच कर रही है उसी का इक्विलिब्रियम के आधार पर डिमांड कर्व को हमने यहाँ पर डिमांड को कंट्रोल में करके रखा हुआ है। ये पी एम, ये एकाधिकार की वस्तु मूल्य दी गई है, एकाधिकार का कीमत है ये, और ये जो अभी वर्तमान का कीमत दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको इतना लाभ हो रहा है, इतना का मतलब हो गया कि यह जो क्षेत्र बन रहा है P M E H C I, ये लाभ हो रहा है अभी इसको वर्तमान फर्मों को। अब क्या होगा सुनिए, लेकिन यदि पी एम प्राइस प्रभावित संभावित प्रवेशकर्ताओं के फर्म की L A C P E अधिक है, यानी कि जो पी एम है वहाँ से एल ए सी पी ज़्यादा है। देखिए ये लाइन जो है सी टू वाला, ये अभी किया है इन्होंने अपना कम, चूँकि नई फर्में जब आई, क्यों आई भैया, इन्होंने दाम को कम किया, हम आप कीजिएगा दाम यही था, इन्होंने अपना दाम कम कर दिया तो नई फर्मों का प्रवेश हुआ, नई फर्मों का प्रवेश हुआ, फिर भी ये इतना क्षेत्र, ये वाला, ये जो लाइन नीचे का है C two C one E G वाला लाइन है, फिर भी इनको लाभ हो रहा है, लेकिन जो नई फर्में आएंगी उनको लाभ उस तरह से नहीं मिल रहा है। परिणाम स्वरूप पीएम कीमत उद्योग में नई फर्मों के प्रवेश को आकर्षित करेगी। यही पीएम जो आपका है, इस, इस कीमत को सी टू, ये जे लाइन जो आपको दिखता है ना, ये जे लाइन ही जो है नई जो फर्में आएंगी वो पर आकर्षित होंगी कि पीएम को प्राप्त करें, लेकिन वो कॉलिसिव ओलिगोपॉली यानी कपटपूर्ण अल्पाधिकार के चलते ये लोग क्या करेंगे, अपना प्राइस पीएम से पीएल पे लेके चले आते हैं। आगे पढ़ रहे हैं, सुनिए। नई फर्मों के प्रवेश से पुरानी फर्मों का बाजार मांग की एकमात्र की हानि हो जाएगी। अब मान लीजिए जो कि पीएम है, नई फर्मों के प्रवेश से पुरानी फर्मों के बाजार मांग की एक मात्रा हानि होगी, जिसके कारण उनका मांग वक्र बाईं ओर विवर्तित शिफ्ट हो जाएगा। अब ये इधर आ जाएगा, ये यहाँ आ जाएगा, नीचे की ओर झुकेगा। अब क्या कहता है ये, अब यदि फर्में संभवी प्रवेशकर्ताओं के एलएसी के बराबर हो जाए, एलएसी के बराबर पीएल हो जाए, मतलब हमने पीएम से उठा के प्राइस को पीएल पर कर दिया और एलएसी पीई के इक्वल कर दिया। अब उस केस में क्या होगा कि कीमत निर्धारण करते हैं तो पदार्थ की ओ क्यू माटू, ओ क्यू टू मात्रा बचेंगे कि जब इन्होंने, जब इन्होंने ओ क्यू वन मात्रा को बेच रहे थे तो वो उस समय कीमत पीएम था, ठीक है, लेकिन जैसे ही उन्होंने पीएल किया तो उनकी जो मात्रा बेचने की वो ए तक आ गई, यानी कि ओ क्यू टू आ गई, मतलब सामान वो ज़्यादा बेचने लगे। अभी भी इनको यहाँ पर लाभ हो रहा है पुरानी फर्मों को, और नई फर्में इस पीएम वाले प्राइस को लेने के लिए, मतलब पीएम अपना प्राइस करके एक आधिकारिक जो परिस्थिति बनी हुई थी वो प्राप्त करने के लिए जो है ललायित होंगी, तो बाहर से कंपनियां आकर्षित हो जाएंगी, लाभ अर्जित कर रही हैं। पीएल कीमत वाली फर्में एलएसी की अपेक्षा अधिक लाभ है। अब यहाँ पर देखेंगे कि मेरा तो प्राइस पीएल है नई फर्मों का, और वो लोग पीएम पर बेच रहे हैं, तो उनको लगेगा हमको पीएम पर चले जाना चाहिए। ये लोग जरा सा भी अपना प्रॉफिट मतलब प्राइस नीचे करेंगे फिर भी इनको लाभ होगा, लेकिन ये लोग अपना प्राइस बढ़ा नहीं सकते हैं। यदि उद्योग में कीमत कीमत में फर्में प्रवेश करती हैं तो सप्लाई बढ़ेगा और मार्केट डिमांड कर्व दिया हो जाने पर वस्तु की कीमत उनकी उत्पादन की औसत लागत से कम हो जाएगी। यानी कि जब हम यहाँ से प्राइस यहाँ करके इतना मात्रा पे बेचने लगेंगे तो उसका इलास्टिसिटी जो होगा वो कम होने लगेगा। देखिए यहाँ पर कम हो गया, जे पर आ गया लाइन। अब क्या होगा, यानी उन्हें हानि होगी और यहाँ पर उनको लॉस होने लगा। पीएल को था बना के सोच के चल रहा था करेंगे तो यहाँ से जे पर आ गया वो लोग, अब इसको लॉस होने लगा, इतने ही उसको प्रॉफिट होने लगा। यानी कि ऊपर वाला अगर पीएल पर भी आ रहा है तो उसको प्रॉब्लम नहीं हो रहा, लेकिन जो पीएल पे पहले से सेट की करके आए तो जे पर आ रहा है या कम हो जा रहा है उनसे उसका वैल्यू। अतः पीएल कीमा लिमिट प्राइस कहा जाएगा। जो पीएल मेरा है यहीं पर उन्होंने नई फर्मों को लिमिट कर दिया। उन्होंने पहले यह असूला, एक अधिकारी जो वर्तमान फर्में थे उन्होंने यह असूला, जब देखा कि फर्मों की संख्या बढ़ने लगी तो उन्होंने अपना दाम को कम कर दिया। दाम कम करने से क्या होगा, सभी फर्में आकर्षित हुई, आकर्षित होकर होने के बावजूद भी उनको लाभ हो रहा है, यह क्षेत्र लाभ का है।
ये जो क्षेत्र है ना, ये P L G C one, ये जो है वो लाभ का क्षेत्र है, लेकिन इससे जो नई फर्में हैं उनको हानि हो रही है, ठीक है, और एकाधिकार कीमत वसूल वो नहीं कर पा रही हैं, क्योंकि वह लाभ जो है पीएम तक रखना चाहती है। वो चाहती है कि हम पीएम प्राप्त प्रा-, कीमत को प्राप्त करें, लेकिन वो पीएल तक भी नहीं पहुँच पा रही या पीएल तक पहुँच रही। इसी को कहा गया कीमत निर्धारण सीमा या लिमिट प्राइसिंग। अतः लिमिट प्राइस में प्रवेश अवरोध में स्थिति उत्पन्न हो जाएगा, यहाँ पर से फर्में नहीं फिर बढ़ पाएँगे आगे। बेन ने कुछ उद्योगों में अल्पा अल्पाधिकारिक फर्मों की उत्पत्ति मांग की। अब यहाँ पर से देखते हैं हम लोग थ्योरी को। अतः लिमिट प्राइस में अवरोध की इस अस्तित्व से संबंधित है। बैन ने कुछ उद्योगों में अल्पाधिकार फर्मों की कीमतों को मांग के उस स्तर पर रखते हुए उनके अवलोकित तत्वों की व्याख्या करने का प्रयास किया है, जिस पर मांग की कीमत लोच इकाई से कम हो जाएगी। यहाँ पर यहाँ पर देखिए इकाई से कम हो गया, यहाँ पर ले रहा था सबको नॉर्मल हो रहा था प्रॉफिट, यहाँ से जैसे ही वो लोग अपना प्राइस नीचे किया तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड गिर गया, ई वन पर आ गया, ठीक है। तो कहाँ गया, औसत लागत कीमत चाहे लोग से कम हो जाएगी। चित्र से स्पष्ट कि यदि प्रवेशकर्ता फर्म की औसत लागत ओजे है, ओजे यानी यहाँ पर देखिए आपको ओजे हम दिखाते हैं, ये हो गया आपका ओजे, ये लाइन ओजे, ये जो डॉटेड लाइन है ओजे है, जैसे ही ओजे उन्होंने किया तो वहाँ पर जो कीमत लोच है वो कम हो गई एक से। यहाँ पर जो है क्या लिखा, ओजे हो तो सीमा कीमत इस स्तर पर निर्धारित होगी और डीडी मांग वक्र पर ओजे कीमत होने से इलास्टिसिटी ऑफ जो सप्लाई या डिमांड जो भी होगा वो इलास्टिसिटी जो है वो एक से कम हो जाएगी, क्योंकि डीडी मध्य बिंदु के नीचे स्थित हो गया और एमआर भी निगेटिव होने लगा, और ऐसी परिस्थिति में जो नई फर्में हैं उनकी सीमांत आय भी कम होने लगेगी। देखिए यहाँ पर आ जाएगा, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के हिसाब से यहाँ पर आ जाएगा। अब आगे, चूंकि जब वो बराबरी तौर पर वसूल रही थी, जब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड मतलब कीमत और जो मांग था वो सब समान था, तो लोच एक इकाई के बराबर थी, जहां पर वो उत्पादन की प्रक्रिया को सामान्य ढंग से प्रभावी बनाए हुए थे। लेकिन जैसे ही एकाधिकारी प्रतियोगी फर्म ने अपना दाम कम थोड़ा सा किया या कीमत निर्धारण परिस्थिति को लगाया, तो जो नई फर्में हैं उनका जो है कीमत लोच गिर गया, एक से कम हो गया, जिससे उनका सीमांत आय भी कम हो गया, एम आर भी निगेटिव है। बेन के अनुसार अल्पाधिकारी सीमा कीमत ओजे पर भी निर्धारित कर सकते थे, क्योंकि अभी भी उत्पादन की औसत लागत सी वन से अधिक है। ये इसीलिए यहाँ पर बोला क्योंकि ओजे पर भी अगर वो करेंगे फिर भी उसको सी वन से अधिक हो रहा है। तो इनका तो कंसेप्ट था कि सी वन जो है वो पूर्ण प्रतियोगिता के फर्म दाम था और पीएम जो था एकाधिकारी प्रतियोगिता की दाम था। लेकिन समस्या क्या था कि यह लोग कितना भी प्राइस कम करेंगे वो जे तक आते आते फिर भी उनको इतना सा लाभ मिलेगा, सी टू पे जाएंगे तो इतना लाभ मिलेगा और पीएम पे तो लाभ मिल ही रहा था। लेकिन जो नई फर्में आएंगी उनकी जो है मूल्य लोच कम हो जाएंगी, जिससे उनको हानि होने लगेगा। लागत दशाएं कि इस प्रकार हो जाएंगी, एकाधिकार कीमत सीमा की अपेक्षा कम है, यानी पीएम जो है पीएल से कम हो जाएगा, तो अल्पाधिकार अपने अल्पकालीन लाभ को अधिकतम करने के लिए एकाधिकार कीमत वसूलने लगेंगे, क्योंकि नई फर्मों के प्रवेश करेगी और दीर्घकालीन अधिकतम लाभ को सुनिश्चित करेगी। अतः यह निष्कर्ष निकलता है कि बैन के अनुसार अल्पकालीन लाभ कीमत कम करने की अपेक्षा में इसलिए वसूलते हैं क्योंकि उन्हें नई फर्मों की संभावित प्रवेश का भय रहता है। अब वो दाम अपना एकाधिकारी जो सौ दस लाख रखे थे छः लाख मान लीजिए कि आठ लाख इसीलिए करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि अगर अधिक फर्में आ जाएंगी तो कंपटीशन बढ़ जाएगा, तो एकाधिकार बाजार ना होकर पूर्ण प्रतियोगिता का बाजार हो जाएगा। ठीक है, चूंकि वहाँ पर सारे उत्पाद क्या हैं, समरूप हैं, संभावित प्रवेश का भय रहता है और वे उन्हें उनके प्रवेश को रोकना चाहती है, अधिकतम लाभ को सुनिश्चित करना चाहती है। और वो उन क्या करते हैं, ऐसा प्राइस रखते हैं कि जिससे उनको लाभ तो होते रहता है लेकिन नई फर्मों को हानि होने लगती है, जिससे जो फर्में आई रहती है वापस चले जाती हैं और इनको जो है लाभ होते रहता है, फिर से वो अपना प्राइस एकाधिकारी बना लेते हैं। तो इस तरह से यह थ्योरी आपके सामने हो गया। वीडियो को लास्ट तक देखिए। Thank you for watching me, और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ जिनको समझ में नहीं आया, क्लास छूट गया उनको भी दे दीजिएगा, ताकि सबों को मदद मिल जाए।